Hello fighters, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं अपना चैनल English Fighters. जैसा कि आपको मालूम हो ही चुका होगा कि आज का हमारा टॉपिक क्या है, तो आज हम जानेंगे types of fan के बारे में, किस किस टाइप्स के फ़ैन होते हैं, उनके क्या क्या नेम होते हैं। अक्सर हम सभी फ़ैन को बस फ़ैन बोलते हैं, लेकिन उनके पर्टिकुलर एक नेम भी होता है जिसके बारे में हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। तो पहला हमारा फ़ैन है सीलिंग फ़ैन, जिसको छत पर लगाया जाता है, जिसको सीलिंग में लगाया जाता है, इसे हम सीलिंग फ़ैन बोलते हैं। ये तो हर कोई जानता ही है। लेकिन हमारा जो दूसरा फ़ैन है उसका नाम है टेबल फ़ैन। टेबल फ़ैन जो टेबल पर रखा जाता है या फिर इसको हम फ्लोर पर भी रख सकते हैं। ओके, चलिए अपना नेक्स्ट फ़ैन देखते हैं जो है Tower Fan. Tower Fan का मतलब नाम से ही पता चल रहा है, वो टावर जैसा थोड़ा लंबा होता है, उसकी बॉडी थोड़ी नैरो शेप में लंबी होती है और ये बहुत ही दिखने में बहुत ही लुक अच्छा लगता है, इसको थोड़ा फैंसी लगता है और ये छोटी-मोटी जगह के लिए बहुत ही आरामदायक होता है, बहुत अच्छी हवा देता है। नेक्स्ट फ़ैन है हमारा जिसको हम पेडेस्टल फ़ैन बोलते हैं। पेडेस्टल फ़ैन ये तो आप लोगों ने हर जगह देखा होगा, इसका नेम होता है पेडेस्टल फ़ैन। ठीक है, अगला फ़ैन हमारा जिसे हम एग्जॉस्ट फ़ैन बोलते हैं, जो घर में लगाया जाता है ताकि घर की जो गर्माहट है, गर्म हवा है, अंदर की जो नमी है उसको बाहर निकाला जा सके, वो वेंटिलेशन का अच्छा काम करता है। ये होता है एग्जॉस्ट फ़ैन का काम। ठीक है, नेक्स्ट फ़ैन हमारा वॉल माउंटेड फ़ैन। ये तब लगाया जाता है, ये दीवार पे लगाया जाता है साइड पे, ताकि जब कहीं स्पेस की कमी होती है या फिर आप सीलिंग फ़ैन नहीं लगा सकते हैं, मान लो छत बहुत ऊंची है या बहुत ही नीचे है, आप सीलिंग फ़ैन का यूज़ नहीं कर सकते हैं या पेडेस्टल फ़ैन का यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो आप साइड में वॉल माउंटेड फ़ैन को लगा सकते हैं जो बहुत ही कंफर्टेबल होता है। नेक्स्ट फ़ैन हमारा Mist Fan. Mist Fan का काम बिल्कुल कूलर की तरह होता है, ये दिखने में फ़ैन जैसा होता है बट काम ये पूरा कूलर का करता है और बहुत ही ज़्यादा ठंडी हवा देता है। इसमें क्या होता है, नीचे एक टैंक होता है, उसमें पानी भरा रहता है, ऊपर फ़ैन होता है, तो वो जब घूमता है तो टैंक से ना पानी ऊपर जाता है और वो एक शॉवर या फुवारा की तरह चलता है। तो जब वो पानी के साथ, वो पानी के बूंद, हवा के साथ पानी की बूंदें निकलती हैं ना, बहुत ही बारीक निकलती हैं, हल्की हल्की, तो वो बहुत कूलिंग का एहसास दिलाती हैं, बहुत ही ठंडी हवा लगती है उससे, बहुत ही अच्छा लगता है। ये होता है Mist Fan का काम और ये एक अलग ही टाइप का फ़ैन है, बहुत मज़ेदार। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट फ़ैन क्या है, जिसे हम बोलते हैं floor fan. And the last one is industrial fan. ये एग्जॉस्ट का कह सकते हैं बड़ा भाई है। एग्जॉस्ट हम लोग घरों में लगाते हैं, लेकिन जो इंडस्ट्रियल फ़ैन होता है ये फैक्ट्री एरिया में, इंडस्ट्रीज़ में लगता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा मशीन चलती हैं जिससे हीट निकलती है और उस हीट को बाहर निकालने के लिए उनको बड़े फ़ैन की ज़रूरत होती है, इसलिए ये काफ़ी बड़े होते हैं साइज़ में, इसको हम इंडस्ट्रियल फ़ैन बोलते हैं। ठीक है, और आपको बताइएगा कि इनमें से आपको कौन सा फ़ैन अच्छा लगा है, और आपको अगर इनमें से कोई सा भी फ़ैन अच्छा लगा, आप अगर परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, है ना। और मुझे तो सबसे ज़्यादा पसंद है Mist Fan. तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.